Hello everyone, swami vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Library and information science के अंदर एक जो न्यू टॉपिक ऐड हो रहा है आज, that is spiral of scientific research method. So spiral of scientific research method जो है that is given by S R Ranganathan. आपकी research methodology की जो ये सीरीज़ चल रही है जिसमें रिसर्च रिलेटेड सारे एस्पेक्ट्स हम क्लियर कर रहे हैं, उसी के अंदर एक छोटा सा टॉपिक ये भी है which is spiral of scientific method. काफ़ी बार UGC-NET के एग्ज़ाम में लाइब्रेरी एंड information science के बेसिकली उसमें ये पूछने को मिलता है कि वेरिफिकेशन फेज कौन से उसमें आ रहा है, कौन से क्वाड्रेंट में हेल्ड होता है, एम्पेरिकल लॉ, एम्पेरिकल फेज कौन से आपके क्वाड्रेंट के अंदर आता है, या फिर नादिर असेंडेंट, डिसेंडेंट या फिर जिनिथ, इस अकॉर्डिंगली आपको क्वेश्चन देखने को मिलते होंगे। तो that are all related to spiral of scientific method of research, जो कि एस आर रंगनाथन ने प्रोवाइड किया था in relation of research methodology particularly related to library and information science. तो काफ़ी बार ये पूछा गया है और आने वाले टाइम में भी पूछा जा सकता है। इसके लिए ये टॉपिक कवर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आज हम इसको शुरू कर रहे हैं। So let's start. So research methodology के अंदर लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए ये आपका लेक्चर सिक्स है जो कि आज हम कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है spiral of scientific method of research. Spiral of scientific method, spiral आप लोगों ने सुना होगा स्प्रिंग की तरह जो ऐसे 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 घूमता है, ये भी कुछ इस तरीके से ही है, क्लॉकवाइज जो कि स्पायरल होकर घूम रहा है, उसके अकॉर्डिंग रिसर्च को कंडक्ट किया जा रहा है, डिफरेंट फेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं। क्या-क्या वो फेज हैं, क्या इसके अंदर चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है, ये आज हम इसके अंदर पढ़ेंगे। तो स्पायरल का मतलब आप समझ गए हैं कि जो एंड क्लॉकवाइज घूम रहा है एंड आपको information दे रहा है, क्या-क्या क्वाड्रेंट इसके अंदर आते हैं, किस तरीके से ये दिखता है, कैसे ये कंडक्ट किया जाता है, इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। So in 1957 spiral of scientific method is briefly explained by S R Ranganathan, यानी कि spiral of scientific method in library and information science के अंदर एस आर रंगनाथन इसको लेकर आए थे 1957 में। Five laws of library science के अंदर जो सेकेंड एडिशन आया था उसका, उसमें एज अ चैप्टर ये उन्होंने डिफाइन किया है और उसके अंदर ये प्रोवाइड किया है। तो अगर कभी पूछा जाए कि spiral of scientific method कहाँ से लिया गया है, कौन लाया है in library and information science में, that is S R Ranganathan 1957 में लाए थे। कौन सी बुक में पब्लिश हुआ था? Second edition of five laws of library science. ठीक है, ये आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। 1957 में spiral of scientific method S R Ranganathan लेकर आए थे, किसमें? अपनी second edition five laws of library science की बुक में।
ठीक है, फर्स्ट एडिशन में तो फाइव लॉज ही दे रखे थे, उन्हीं को एक्सप्लेन कर रखा था। सेकेंड एडिशन में as a chapter spiral of scientific method को भी ब्रीफली एक्सप्लेन किया गया है बाय एस आर रंगनाथन। आगे बात करते हैं ये है क्या। It is an overview and visual presentation of the method of science which moves clockwise. ठीक है, किस तरीके से आप रिसर्च को कंडक्ट कर रहे हैं, ये एक उसी का scientific method है जो कि उसका विजुअलाइजेशन या आपको प्रेजेंटेशन दिखा रहा है कि किस तरीके से आपकी रिसर्च चल रही है और किस अकॉर्डिंगली दिखाता है, वो क्लॉकवाइज दिखाता है। जैसे घड़ी पे आप टाइम देखने के लिए देखते हैं कि घड़ी में क्या बज रहा है या क्या समय हो रहा है, इस तरीके से किस रिसर्च का हम कौन से फेस में हैं अभी, उसके बाद दूसरा फेस क्या होगा, तीसरा फेस क्या होगा, चौथा फेस क्या होगा, उसके अंदर क्या-क्या एक्टिविटीज़ या फंक्शंस होंगे, क्या-क्या चीज़ कंडक्ट की जाएगी इन RESEARCH METHOD के अंदर। That is your spiral of scientific method. As जब आप इसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो आपको और डेप्थली समझ में आएगा कि spiral of scientific method है क्या। बेसिकली ये मेथड फोर क्वाड्रेंट्स में बांटा जाता है। ठीक है, first quadrant, second quadrant, third quadrant and the last one is fourth quadrant. यहाँ से शुरू होके ये इस तरीके से सारे फेज को कंप्लीट करते हुए RESEARCH METHOD को कंडक्ट करता है। दैट इज काइंड ऑफ कि एट अ डायग्रामेटिक वे में बोली जाए तो स्पाइरल मेथड इसी अकॉर्डिंगली आपको शो होता है या दिखाया जाता है। ठीक है, इसके क्वाड्रेंट में कुछ फेसेस प्रोवाइड किए गए हैं चारों जगह पर, डिटेल्ड में हम इसको स्टडी करते हैं। सो, सबसे पहले स्ट्रक्चर पे जाने से पहले हम इसका डायग्राम एक बार देख लेते हैं। That is the proper diagram. इसके जो हमने फोर क्वाड्रेंट पे डिवाइड किया, that is the first quadrant, second, third and the fourth one. Nadir से शुरू होके असेंडेंट की तरफ जाके, देन जेनिथ की तरफ जाके, देन डिसेंडेंट की तरफ जाकर, ये पूरा जो प्रोवाइड है स्पाइरल मेथड ये कंडक्ट किया जाता है। ठीक है, अब पीछे चलते हैं दोबारा इसके क्वाड्रेंट के ऊपर। Lowest end of the vertical line is called nadir. तो अगर हम यहाँ पे इसको ड्रॉ करें तो लोएस्ट एंड जो कि वर्टिकल लाइन का है दैट इज नादिर, तो यहाँ पर आपका जो पॉइंट होगा इसको नादिर कहा जाएगा। Upper end of the vertical line is called zenith, इसी के ऊपर यहाँ पे इसको जेनिथ का नाम से डिनोट किया जाएगा। Left hand of the horizontal, uh, line is called ascendancy, that means ये जो फेस है that is ascendancy, and the सामने ही राइट हैंड पे इसका जो फेस है दैट इज योर डिसेंडेंट।
इन केस विजिबल नहीं हो रहा तो मैं यहाँ लिख देती हूँ। ये चार तरीके का है। फर्स्ट क्वाड्रेंट बीच में होता है नादिर और असेंडेंसी के। सेकंड क्वाड्रेंट होता है ascendancy to zenith, zenith to descendant आपका होता है थर्ड क्वाड्रेंट, और डिसेंडेंट टू नादिर अगेन होता है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। तो अगर आपसे पूछा जा रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर क्या पॉइंट लिए जा रहे हैं या किसका फेस शो किया जा रहा है, that is nadir to ascendancy. यहाँ पे एसिडेंसी टू नादिर नहीं कहेंगे, नादिर से शुरू होके एसिडेंसी की तरफ वो जा रहा है क्लॉकवाइज, ठीक है, वो क्लॉकवाइज डिफाइंड कर रहा है। फिर क्लॉक कहाँ जा रही है, एसिडेंसी टू जीनत इधर जा रही है, देन जीनत टू डिसेंडेंट यहाँ आ रही है, देन डिसेंडेंट टू नादिर नीचे जा रही है। तो that is the structure of spiral of scientific method, जो कि हमने अभी मोटे-मोटे तौर पे पढ़ा, ठीक है। लोएस्ट एंड वर्टिकल लाइन का नादिर कहा जाता है, जो कि ये था। Upper end zenith, left hand horizontal line का एसिडेंसी, राइट हैंड डिसेंडेंट, ठीक है। ये हमने क्वाड्रेंट के एंड्स को पढ़ा, पर ये क्यों दिए गए हैं, क्या रिलेशन शो करने के लिए दिए गए हैं, ये पॉइंट्स को एक तरह से नाम दिया गया है कि पर्टिकुलर जो फेज चल रहा है उस पर्टिकुलर रिलेशन को शो करने के लिए जो दो पॉइंट्स हैं उनके नाम दिए गए हैं। अब इन पर्टिकुलर क्वाड्रेंट्स के अंदर होता क्या है, किया क्या जाता है, ये हम पढ़ते हैं, ठीक है। पहले एक बार पढ़ लेते हैं, देन उसके बाद डायग्रामेटिक में देखेंगे उसको कि किस तरीके से वो एप्लीकेबल किया जाता है डायग्राम के अंदर, ठीक है। यहाँ पे भी हम एक रफली डायग्राम बना लेते हैं इसी का, ठीक है। जेनिथ, नादिर, असेंडेंट, डिसेंडेंट, ठीक है। First, second, third and the fourth, ये आपका स्पाइरल मेथड है जो हमने थोड़ा सा पढ़ा, इन केस आप लोगों को शो हो रहा हो ये। The first quadrant is known as empirical phase. सबसे पहला क्वाड्रेंट जो कि नादिर से लेके एसिडेंसी तक जा रहा है, नादिर से शुरू हो रहा है, एसिडेंसी तक जा रहा है, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो फेस आ रहा है उसको क्या नाम दिया गया है, एम्पेरिकल फेज। एम्पेरिकल फेज में empirical laws, empirical evidence and data collection का जो प्रोसीजर है वो किया जाता है, ठीक है। In which data is collected empirically through empirical evidence या थ्रू अनदर थिंग्स का यूज करके डाटा कलेक्शन किया जाता है। तो अगर ये फेज की हम बात करें नादिर और असेंडेंट की, आपसे अगर पूछा जा रहा है कि एम्पेरिकल फेज कौन सा है, that means your answer is nadir and ascendant, ठीक है। एंड अगर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से फेज में डाटा कलेक्शन किया जाता है, that is also nadir to ascendant, ठीक है। असेंडेंट के अंदर एम्पेरिकल फेज इसको नाम दिया गया है। दूसरे फेज की तरफ हम बढ़ते हैं। The second quadrant is known as hypothesis phase, phase in which data is collected, tabulate, classified and analyse. Hypothesis मैंने आपको पहले ही क्लियर कर चुके हैं कि क्या होता है, that is that must be tested. जो आपकी माइंड के अंदर जो डेवलपमेंट चल रही है जिसको आपको टेस्ट करना है, that is your, uh, core research, that is the hypothesis. Data collection part आपने इसमें कर लिया। फिर जो सेकंड क्वाड्रेंट स्टार्ट हो रहा है जो कि असेंडेंसी से जेनथ की तरफ जा रहा है, that is your hypothesis phase. मतलब यहाँ पे जो प्रिपरेशन होगी hypothesis की होगी, hypothesis के अंदर जो भी प्रोसेस आ रहा है वो होगा, चाहे डाटा कलेक्शन हो, चाहे टेबुलेशन हो, मॉड्यूलेशन हो, रिफाइन करना हो डाटा को, क्लासीफाई करना हो, जो भी आपका hypothesis का फॉर्मुलेशन फेज है, that is come in your second quadrant. तीसरे की बात करें जेनिथ टू डिसेंडेंट, जो जेनिथ से लेकर डिसेंडेंट तक जा रहा है, that is your deductive phase. यहाँ से स्टार्ट हो जाती है डिडक्शन, तो इसको डिडक्टिव फेज कहा जाता है, because जब डाटा कलेक्शन hypothesis हो चुका है उसके अंदर आपको ये देखना है कि अब इनमें से क्या चीज़ आपको डिडक्ट करनी है, क्या चीज़ आपकी कोर रिसर्च के अंदर शामिल होगी। तो वो जो फेज में आप ये चीज़ कर रहे हो, वो जो क्वाड्रेंट में आप ये चीज़ कर रहे हो, that quadrant is known as deductive phase, ठीक है। Deductive phase in which was are deduced with deductive logic. Deductive logic लगा के जो जो उसके चीज़ों के अंदर आपको डिड्यूस करना है या फिर उन चीज़ों को रिमूव करना है जो कि रिसर्च का पार्ट नहीं है या एक्स्ट्रा डाटा कलेक्शन हुआ है, वो सारी चीज़ आपकी इसके अंदर आएगी। That is your deductive phase. And the last phase is descendant से लेके नादिर तक जो लास्ट फेज आ रहा है, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट आ रहा है, which is your verification phase. Question आया हुआ है इन सबके ऊपर ही, इवन वेरिफिकेशन फेज भी पूछा गया है कि कौन सा क्वाड्रेंट को वेरिफिकेशन फेज का नाम दिया गया है या आप वेरिफिकेशन फेज के नाम से जानेंगे। So that is your fourth quadrant, ठीक है। तो ये कुछ नेम थे क्वाड्रेंट के, फेसेस थे। अब वेरिफिकेशन फेज नाम से ही पता चल रहा है, यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, the fourth quadrant is known as verification phase in which you verify your data, verify your all जो भी रिसर्च के अंदर जब वो बिल्कुल लास्ट फेज में आ गई है, देन आप चीज़ की वेरिफिकेशन कर रहे हो, वैलिडेट कर रहे हो डाटा को कि वो सही डाटा है या नहीं, जो रिजल्ट निकल कर आया है वो वैलिड है या नहीं। तो that is a verification phase, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंगली आपका पूरा डिज़ाइन किया जाता है spiral of scientific method.
अकॉर्डिंग टू डायग्राम अब हम इसको स्टडी करते हैं कि डायग्राम में किस तरीके से दिया गया है। बात करते हैं डायग्राम की। यस, सो ये है हमारा फर्स्ट फेज, दैट क्वाड्रेंट जो यहाँ से शुरू हो रहा है, that is our first phase, जिसको हमने क्या पढ़ा, एम्पेरिकल फेज। एम्पेरिकल फेज के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है एम्पेरिकल डिवाइसेस का यूज, यूज करके नादिर से लेके असिडेंसी तक जो फेज चल रहा है that is your empirical phase. यहाँ पे इंडक्टिव इंटेलेक्चुअल थिंग्स होती है, इंडक्शन किया जाता है और डिफरेंट टाइप ऑफ information का कलेक्शन किया जाता है। डाटा कलेक्शन के फेज को ही एम्पेरिकल फेज कहा जाता है। जो आपके पहले से प्रिपेयर एम्पेरिकल लॉज है उनकी स्टडी करना, उनको डिफाइन करना, उनके अकॉर्डिंगली डाटा को कलेक्ट करना, that's come in your first quadrant which is start from nadir, nadir to ascendant. ठीक है, हमेशा ध्यान रखिएगा असेंडेंट टू नादिर नहीं जाएगा, नादिर टू असेंडेंट, नीचे से ऊपर आ रहा है, क्लॉकवाइज चल रहा है। ठीक है, that is your nadir to ascendance. इसके बाद सेकंड फेज आपका hypothesis फेज आ रहा है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, जो असेंडेंसी से लेके जीनत तक चल रहा है। यहाँ पे भी आपका जो फर्स्ट रहेगा वो असेंडेंट रहेगा, देन वो जीनत की तरफ बढ़ रहा है। जीनत टू एसिडेंट आप नहीं कहोगे उसको। ठीक है, that comes in hypothesis. Hypothesis को फॉर्मुलेट करना, टेस्ट करना, उसके अंदर टेबुलेट करना, चीज़ों को, डाटा को एनालाइज करना, इंटरप्रिटेट करना, ये सब चीज़ें hypothesis फेज के अंदर आ जाती है। तीसरा जो क्वाड्रेंट है which is your third one, second था ये, जेनथ से शुरू होकर ये डिसेंडेंट तक जा रहा है। स्टार्टिंग फिर जेनथ से हुई है इसकी एंड डिसेंडेंट है। डिसेंडेंट टू जेनथ इसे नहीं कहा जाएगा, जेनथ टू डिसेंडेंट है ये। ठीक है, ऑलवेज, क्योंकि ये क्लॉकवाइज चल रहा है, इस अकॉर्डिंग आप ध्यान रखिए। ठीक है, इसमें आपका डेनुडेशन चलता है, डिडक्टिव फेज आता है, डिडक्शन जो होगी वो सारी इसके अंदर की जाएगी। जितना भी आपने मटेरियल कलेक्ट किया, क्या चीज़ उसमें से होनी चाहिए, क्या हटनी चाहिए, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या लेस इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ उसमें रहेगी। देन थर्ड के बाद जो फोर्थ क्वाड्रेंट आ रहा है, जो आपका लास्ट क्वाड्रेंट होगा, वो डिसेंडेंट से शुरू होके नादिर पे एंड हो जाएगा। फिर उसको हम नादिर टू डिसेंडेंट नहीं कहेंगे, डिसेंडेंट टू नादिर ही कहेंगे, हमेशा ध्यान रखिएगा। ठीक है, that is your spiral method. ये चलता इस तरीके से है, फिर इस क्वाड्रेंट को कंप्लीट करेगा, देन इस क्वाड्रेंट को, देन इस क्वाड्रेंट को। लास्ट इसके बाद भी कभी कभार रिसर्च पूरी कंप्लीट नहीं होती तो दोबारा से यही प्रोसेस किया जाता है, फिर दोबारा नादिर टू असेंडेंस एम्पेरिकल फेज चलेगा, डाटा कलेक्शन होगा, हाइपोथीसिंग होगा, देन दोबारा डिडक्शन होगा, देन दोबारा फॉर्मुलेट होगा, वेरीफाई होगा, ठीक है। तो इस तरीके से that show you a spiral, ये आपको एक दिखा रहा है स्पाइरल थिंग, यानी कि वो क्लॉकवाइज वो सारे फेसेस कंप्लीट करते जा रहा है। इन केस कभी फर्स्ट राउंड में नहीं हुआ तो then again second round start होगा, डिपेंड ऑन द रिसर्चर्स कि किस तरीके से उनकी किस टाइप की रिसर्च है जो कितने स्पाइरल्स में जाकर कंप्लीट होगी, ठीक है। डिपेंड करता है रिसर्च के ऑब्जेक्टिव्स पे या किस तरीके से रिसर्च कंडक्ट की जा रही है, ठीक है। एट लास्ट इसके हमने जो पढ़े वही फेसेस को एक बार दोबारा स्टडी कर लेते हैं। अगर आप बात करें क्वाड्रेंट की तो देयर आर फोर क्वाड्रेंट्स, ठीक है। Again I draw the diagram, ठीक है। क्वाड्रेंट में that is your first one, इस साइड वाला हमेशा ध्यान रखिएगा, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। That is your second one, that third one and that your fourth one, ठीक है। हमेशा ध्यान रखिएगा इस अकॉर्डिंगली ही डायग्राम प्रिपेयर किया जाएगा। आप रफ में जैसे कभी अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है आपके सामने तो डायग्राम को हमेशा ध्यान में रखिएगा। डायग्राम अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया दैट मीन्स फिर कोई भी क्वेश्चन उसके अंदर उठ के आ रहा है आप इजीली उसको सॉल्व कर लोगे। तो डायग्राम को हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि कौन सा फर्स्ट क्वाड्रेंट था, कहाँ से शुरू हुआ था। इस साइड से फर्स्ट क्वाड्रेंट स्टार्ट हुआ, that is your nadir, ascendant, zenith, descendant. First quadrant ये है तो नादिर से असेंडेंट जाएगा, nadir ascendancy first quadrant, empirical phase कहा गया, ठीक है, एम्पेरिकल। देन असिडेंसी टू जेनिथ गया सेकंड क्वाड्रेंट, ये लिखा हुआ। हाइपोथाइजिंग फेज कहा गया उसको, hypothesising, hypothesis related phase. Then zenith to descendant, zenith to descendant, deductive phase कहा गया, डिडक्शन इसमें की जाएगी। फेज जरूर पूछेंगे वो आपसे, इसलिए मैं फेज के साथ लिखवा रही हूँ। डिसेंडेंट टू नादिर यानी कि descendant nadir verification phase, that one is your verification phase. ये फोर फेसेस फोर क्वाड्रेंट के अंदर शामिल है। इनके रिलेशन यहाँ लिखे हुए हैं। देखिए यहाँ पे भी नादिर से असिडेंसी गया, असिडेंसी से नादिर नहीं गया, तो हमेशा ध्यान रखिएगा नादिर से लेके असिडेंसी तक फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ascendancy to zenith second quadrant है, जेनिथ टू असिडेंसी आप नहीं करेंगे, zenith to descendant third quadrant है, descendant and nadir last quadrant fourth quadrant है। नेम बिल्कुल एज इट इज लिखना है, नादिर से असिडेंसी ही होगा, असिडेंसी टू जेनिथ होगा, जेनिथ से लेके डिसेंडेंट एंड डिसेंडेंट से लेके नादिर।
ठीक है, that is your spiral of scientific method, जो कि एस आर रंगनाथन ने प्रोवाइड किया था एक प्रॉपर डायग्रामेटिक वे में कि किस तरीके से आप scientific research को कंडक्ट कर सकते हो। बेसिकली देखा जाए तो ईच एंड एवरी रिसर्च का ये पार्ट हो सकता है, क्योंकि जो भी चीज़ जो भी फेस इसमें इन्वॉल्व करे हैं that is related to all type of research. तो ये रिसर्च के एक फेस को दर्शा रहा है जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता है, मूव होता है। एक क्वाड्रेंट एक ही वे में ज़रूरी नहीं है कि वो फिनिश हो जाए तो दोबारा भी वही फेसेस उसी अकॉर्डिंग में वही राउंड दोबारा लेना पड़ता है, ताकि जो जो मिस्टेक्स फर्स्ट राउंड में हो गई है वो सेकेंड राउंड में क्लियर हो जाए और आपका रिसर्च का कंक्लूजन या आउटपुट निकल जाए। तो ये जो था that is your spiral of scientific method, जो कि आज हमने स्टडी किया given by S R Ranganathan. Question इसके ऊपर काफ़ी बार आए हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन की भी वीडियो research methodology की मैं लेकर आऊँगी जो जो UGC-NET में पूछे जा चुके हैं, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये research methodology के अंदर हम जो जो टॉपिक पढ़ रहे हैं या जो भी आप इसके अंदर समझ पा रहे हैं वो किस तरीके से क्वेश्चन बन के आपके सामने आएँगे। क्योंकि थ्योरेटिकल पढ़ना समझना बहुत ईजी हो जाता है, आपको समझ भी आ जाता है, पर क्वेश्चन का फॉर्मेट या क्वेश्चन का डिज़ाइन आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, ताकि एक आइडिया आपको लग जाए कि जो आपने टॉपिक पढ़ा research methodology की इन सीरीज़ के अंदर, उन पे किस तरीके के क्वेश्चन पिछले कई सालों में पूछे जा चुके हैं या अब कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये लेकर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी ताकि आपका प्रैक्टिस सेशन अच्छे से हो जाए research methodology के ऊपर। तो that is our today's video, जो कि थी spiral scientific method of research के अंडर, जिसके अंदर हमने काफ़ी फेसेस डिस्क्राइब करे, फोर्थ क्वाड्रेंट पढ़े, अकॉर्डिंग टू जैसे आपको पढ़ाया गया है वैसे ही आपको लर्न करना है। आप एक नोट भी इसका प्रिपेयर कर सकते हैं अच्छे से, सो that ये जो क्वेश्चन अगर इससे रिलेटेड कभी भी पूछा जा रहा है, क्योंकि नादिर, जेनिथ, डिसेंडेंट, असेंडेंट, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, क्या पता नेक्स्ट आपका जो अटैम्प्ट आप देंगे उसमें भी पूछा जा सके। तो इस टॉपिक को आप अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, वीडियो को अच्छे से देखिए, कोई भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं बेझिझक। एक बार देखिए, नहीं समझ आ रहा है कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है, उसको आपको उसके अकॉर्डिंगली फिर वो आपको अच्छे तरीके से और समझाया जाएगा कि किस तरीके से क्या आपको डाउट उसमें आ रहा है। तो आप बेझिझक होके कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं एंड वीडियो को अच्छे से देखिए। होप सो कि आपको spiral of scientific method अच्छे से समझ में आए, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हो। तब तक के लिए वीडियो को अच्छे से देखिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much.